नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Recently Kerala high court में जस्टिस देवन रामचंद्रन साहब के सामने एक केस पहुंचा। जस्टिस देवन रामचंद्रन केरला में काफ़ी फेमस है इनके प्रोग्रेसिव जजमेंट्स के लिए। तो केस क्या है दोस्तों, ये मैं आपको बताता हूँ। केरला का एक कॉलेज में एक लड़के ने कुछ लड़कियों के साथ मिसबिहेव किया। मिसबिहेवियर इन द सेंस उनके ऊपर कुछ vulgar comments, basically sexist comments वगैरह पास किया। तो लड़कियों ने कॉलेज प्रिंसिपल के सामने जाके कंप्लेन किया। तो कॉलेज का एक इंटरनल कंप्लेन कमेटी है, उन्होंने एक इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट कराया और ये पता चला कि उस लड़के ने एक्चुअली सेक्सिस्ट कमेंट्स पास किया है लड़कियों के ऊपर, और प्रिंसिपल ने उस लड़के को 18 महीने के लिए सस्पेंड किया। तो उस लड़के ने क्या किया, ये जो सस्पेंशन का डिसीजन है उसे चैलेंज किया केरला हाईकोर्ट में और केस पहुंचा जस्टिस देवन रामचंद्रन साहब के सामने। तो उन्होंने एक्चुअली देखा जाएगा तो इस केस को डिसमिस किया है। उन्होंने बोला कॉलेज का ही एक स्टैट्यूटरी कमेटी फॉर्म करो जो और एक बार थरो इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट कराएंगे, दोनों के साइड सुनेंगे, इसके बाद उनको एक महीने के अंदर एक डिसीजन लेना है। इनके हिसाब से मैक्सिमम जो सेक्सुअल हरासमेंट वाला केसेस है या फिर सेक्सुअल बुलिंग वाला केसेस है वो तो लड़कों के अगेंस्ट ही आता है, लड़कियों के अगेंस्ट थोड़ी ना आता है। आपने ये बहुत कम सुना होगा कि एक लड़की ने लड़के के ऊपर सेक्सुअल कमेंट पास किया और वो लड़के ने जाके कंप्लेन किया, है कि नहीं। तो इसका मेन रीजन ये है दोस्तों, एक तो यह है कुछ लड़के ऐसे हैं जो सेक्सुअल कमेंट्स पास करते हैं जो बिल्कुल ठीक नहीं है। दूसरी वजह यह है दोस्तों कि लड़के जो बड़े होते हैं ना जिस एनवायरनमेंट में, वो एक स्टीरियोटाइप एनवायरनमेंट है। उन्हें बचपन से ये सिखाया जाता है या फिर उन्हें ऑटोमेटिकली समझ में आता है कि एक सोसाइटी में लड़कों का इंपॉर्टेंस ज़्यादा है। उन्हें स्कूल में, कॉलेज में, फैमिली में, सोसाइटी में कोई ये नहीं सिखाता है कि जेंडर इक्वालिटी क्या चीज़ होती है, ऑपोजिट सेक्स को रेस्पेक्ट करना कितना इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर लड़कों के अगेंस्ट इस तरह के केसेस आते हैं उसके लिए वो तो रिस्पॉन्सिबल है, उसमें कोई डाउट नहीं, उन्हें कभी भी ये करना नहीं चाहिए, अगर करेंगे तो उनको पनिश भी करना चाहिए। But at the same time इसके लिए रिस्पॉन्सिबल सोसाइटी भी है। हमारी सोसाइटी की जो स्टीरियोटाइप मेंटालिटी है, हमारी सोसाइटी की जो सेक्सिस्ट मेंटालिटी है, उसे सबसे पहले हमें बदलना होगा। तो चलिए इस जजमेंट में जस्टिस देवन रामचंद्रन साहब ने sexism से रिलेटेड कुछ अच्छे अच्छे पॉइंट्स कहा है, वो क्या है चेक कर लेते हैं। सबसे पहले sexism मतलब होता क्या है दोस्तों? It can be a belief that one sex is superior to और more valuable than another sex. जब ऐसा एक बिलीफ छाया जाता है कि एक सेक्स जो है दूसरे सेक्स से सुपीरियर है या फिर मोर वैल्यूएबल है, उसे आप sexism बोल सकते हैं। And it imposes limits on what men and boys can and should do and what women and girls can and should do. तो ये बेसिकली लिमिट्स इंपोज करते हैं। मेन एंड बॉयज क्या कर सकते हैं, क्या करना चाहिए, वीमेन एंड गर्ल्स क्या कर सकते हैं और क्या करना चाहिए।
तो इधर कोर्ट ने ये क्लियर किया है sexism बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है या फिर मॉडर्न लैंग्वेज में कूल नहीं है, है कि नहीं? तो कोर्ट के हिसाब से ये जो पुराने कॉन्सेप्ट्स है ना मैस्कुलिनिटी का या फिर मर्दानगी का, वो सब चेंज हो चुका है, उसे और चेंज होने की जरूरत है। देखिए कोर्ट ने क्या बोला है, showing a girl और woman respect and honour is not old fashioned, on the contrary is a virtue for all times. मतलब एक लड़की या महिला का आदर और सम्मान दिखाना पुराने जमाने की बात नहीं है, इसके विपरीत हर समय के लिए एक गुण है। तो जस्टिस रामचंद्रन साहब के हिसाब से ये child must be taught in the family and from the beginning of school that he और she must respect the other gender. यही तो प्रॉब्लम है दोस्तों, हमारे स्कूल में भी स्टीरियोटाइप मेंटालिटी है कि उधर ठीक से ये सिखाते नहीं है कि किस तरह ऑपोजिट जेंडर को हमें रेस्पेक्ट करना है। ठीक है, तो एक चाइल्ड को फैमिली में सिखाना चाहिए, स्कूल में सिखाना चाहिए दैट अदर जेंडर को रेस्पेक्ट करना है करके। उन्होंने ये भी कहा है real men don't bully women and not an expression of macho virtue. अगर एक लड़का लड़की को बुली करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है वो एक मैचो मैन है। ठीक है, रियल मैन कभी भी वीमेन को बुली नहीं करते हैं। इनफैक्ट जो वीमेन को हरास करते हैं वो एक्चुअली वीक होते हैं। देखिए अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में या फिर हमारी जो मूवीज रिलीज होते हैं उसमें कई सारे सीन्स ऐसे होते हैं जिसमें हीरो और उनके जो दोस्त है वो लड़कियों के ऊपर सेक्सिस्ट कमेंट पास करते हैं, डबल मीनिंग में बात करते हैं और लोग ताली भी मारते हैं। मतलब बेसिकली हमने ऐसे कामों को एक मैचो वर्च्यू का एक्सप्रेशन दिया है। देखिए दोस्तों, हमारा जनरेशन तो अनफॉर्चुनेटली बर्बाद हो ही गया, कम से कम आने वाले जनरेशन को बचपन से ये सिखाना पड़ेगा, ये समझाना पड़ेगा कि ऑपोजिट जेंडर को रेस्पेक्ट करना, उनके साथ अच्छा बिहेव करना आपको स्ट्रोंग बनाएंगे। ऐसा नहीं कि आप उन्हें डोमिनेट करने की कोशिश करोगे, उनके ऊपर वल्गर कमेंट्स मार के या फिर उनके ऊपर सेक्सिस्ट कमेंट्स मार के उन्हें आप हरास करने की कोशिश करोगे, तब आप स्ट्रोंग बनेंगे। सो बेसिकली ये जो कॉन्सेप्ट है real men don't bully women, ये हमें इंजेक्ट करना पड़ेगा एक एक बच्चों में। कोर्ट के हिसाब से हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है ये एकेडमिक रिजल्ट्स के ऊपर फोकस करते हैं, एम्प्लॉयबिलिटी के ऊपर फोकस करते हैं। मतलब एक बच्चे को एकेडमिकली उतना स्ट्रॉन्ग बना देते हैं ताकि उन्हें एक अच्छा जॉब मिल जाए। कैरेक्टर बिल्डिंग के ऊपर कोई फोकस नहीं है। तो अब टाइम आ गया है हमारा एजुकेशन सिस्टम का जो अटेंशन है उसे शिफ्ट करने का, so that our children grow up to be well adjusted adults. हमारे बच्चों को इस तरह हमें बड़ा करना है ताकि वो वेल एडजस्टेड अडल्ट्स बन जाए। हमारे सिलेबस में, करिकुलम में लेसन्स होना चाहिए गुड बिहेवियर का, at least primary class level से, और टीचर्स को भी एंकरेज करना चाहिए वर्च्यूज एंड वैल्यूज स्टूडेंट्स में इंस्टिल करने का।
And boys must know that they should not touch a girl or woman without her explicit consent. They should understand no means no. मतलब एक बच्चा जब बड़े होंगे उनके दिमाग में ये क्लियर होना चाहिए कि एक गर्ल को या वुमन को उनके कंसेंट के बिना टच करना अलाउड नहीं है। उन्हें ये समझना चाहिए नो का मतलब नो होता है। तो दोस्तों that's it. Coincidentally आज का डेली न्यूज एनालिसिस में मैंने एक आर्टिकल कवर किया था, Ayushman Bharat health and wellness awareness programme. Government of India ने यह प्रोग्राम तीन साल पहले लॉन्च किया था। इस प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव भी वही है दोस्तों। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टोटल 766 डिस्ट्रिक्ट्स इन इंडिया में यह प्रोग्राम लॉन्च किया था। ये प्रोग्राम का मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि बेसिकली एकेडमिक एजुकेशन के अलावा बच्चों को ऐसे कुछ पढ़ाओ जो उनके सोशल लाइफ के लिए एप्लीकेबल है, जैसे कि गुड बिहेवियर, उनको मेंटली एंड इमोशनली स्ट्रांग बनाना, पर्सनल रिलेशनशिप्स का इंपॉर्टेंस समझाना, सेक्स एजुकेशन इंपार्ट करना, etcetera etcetera. But unfortunately Hindu में जो आर्टिकल आया था उसमें यह बोला गया कि ये जो प्रोग्राम तीन साल पहले लॉन्च होने के बावजूद अभी तक टोटली इंप्लीमेंट नहीं हो पाया है। क्योंकि देखिए प्रोग्राम के हिसाब से हर एक स्कूल में हेल्थ एंड वेलनेस एम्बेसडर्स को अपॉइंट करना था। बेसिकली स्कूल में जो टीचर्स है उन्हें एक एक्स्ट्रा ड्यूटी देना था as health and wellness ambassadors. पर देखिए आपको पता है दोस्तों हमारे स्कूलों में टीचर्स की कमी है, उस वजह से ये काम ठीक से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया है। तो कुल मिला के slowly and surely things are changing. Government की तरफ से कम से कम थोड़ा बहुत इनिशिएटिव्स तो हो रहा है ये नॉन एकेडमिक एजुकेशन का इंपॉर्टेंस समझाने के लिए। तो दोस्तों that's it. Justice Devan Ramachandran साहब ने जो बोला है मैं तो कंप्लीटली एग्री करता हूं, क्योंकि अगर आपको सोसाइटी में कुछ रिफॉर्म्स लाना है तो ग्रास रूट लेवल से चेंजेस शुरू करना है। आप पनिशमेंट इंक्रीज करने से या फिर अलग-अलग कैंपेन चलाने से कुछ नहीं होगा। जब तक ग्रास रूट लेवल से कुछ शुरू नहीं करेगा ना और सिस्टमैटिकली सब कुछ सुधारते हुए आएंगे नहीं, कुछ बदलने वाला नहीं है। तो ये केवल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, हम सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कल के डेट में आपकी भी शादी होंगे, आपके भी बच्चे होंगे, तो आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है आपके बच्चों को ये समझाना, ये सिखाना कि ऑपोजिट सेक्स को रेस्पेक्ट करना, जेंडर इक्वालिटी को मेंटेन करना कितना ज़रूरी है। इस बारे में आपका क्या ओपिनियन है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have any.